सबके मस्तिष्क में एक ही प्रश्न अभी दौड़ रहा है, क्या 2023 का जो NEET का पेपर आने वाला है क्या वो Tough होगा? तो मैं आपको कुछ तथ्य आपके पास पेश करूंगा, आप खुद उससे समझ जाएंगे कि ये पेपर Tough आएगा कि बहुत ज्यादा आसान आएगा या मॉडरेट लेवल का डिफिकल्टी का इंडेक्स भी हो सकता है। तो चलिएगा कुछ पॉइंट्स को मैं क्लियर करता चलूंगा, आप उससे पक्का समझेंगे कि ये पेपर Tough होगा या सिंपल होगा या मॉडरेट लेवल का होगा। तो चलिएगा पॉइंट नंबर वन को हम डिस्कस करेंगे। वो है आपके पास में पिछले कुछ समय से आप लगातार एक चीज को देख रहे होंगे, वो ये है कि एवरी जो आपके पास स्टेट्स में किसी किसी पर्टिकुलरली एडमिशंस के लिए एग्जाम लिए जाते थे, जहां से आपको साइंस स्ट्रीम से आपको एडमिशंस मिलती थी, जिसके लिए आपके बायोलॉजी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, आप उन सारे एग्जाम्स को देखेंगे कि धीरे धीरे कर कर गवर्नमेंट जो भी पर्टिकुलर स्टेट की है वो आपके पास निग्लेक्ट किए जा रही है और आपके पास जितना भी पर्टिकुलर एडमिशन हो रहा है वो NEET के स्कोर के बेसिस पर होता है, सिर्फ आपको काउंसलिंग फॉर्म्स भरने पड़ते हैं। अब आप देखेंगे कि इस साल एक काम और हो गया, वो है आपके पास में मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज में आपके पास जब बच्चे को जाना होता था तो उसके लिए भी आपके पास अब NEET जो है वो एक मैंडेटरी आपके पास चीज बता दी गई है। मीन बाय अब एमएनएस का कोई सेपरेट एग्जाम नहीं होगा। उसी प्रकार से अब आपके पास 2023 के अंदर जो NEET के आपके पास कोर्स होंगे, वो जो आपके पास बीएससी नर्सिंग के अंदर जो स्टूडेंट्स जाया करते थे एवरी पर्टिकुलर स्टेट्स के अंदर, आप वहां पर भी देखेंगे कि वहां पर भी एग्जामिनेशंस नहीं होंगे, NEET का जो स्कोर होगा वो भी मैंडेटरी ही रहेगा। ये चीज हमें ध्यान रखकर चलनी है। इसका मतलब ये हो रहा है कि धीरे धीरे कर कर जो NEET देने वाले बच्चों की संख्या है वो बढ़ती हुई नजर आएगी। अब इससे क्या फायदा और क्या नुकसान, अब सुनिएगा जरा। पिछले कुछ समय पहले जब आप थोड़े पांच या छह साल पहले अगर नजर उठाकर देखेंगे तो आपके पास एम्स का एग्जाम डिफरेंट होता था, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का एग्जाम डिफरेंट होता था, जिपमर का एग्जाम डिफरेंट होता था, क्रिश्चियन मेडिकल जो कॉलेजेस हैं उनके एग्जाम डिफर हुआ करते थे। मीन बाय जितनी भी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज होती थी उनके एग्जाम आपके पास डिफर डिफर करते थे और सबके आपके पास जो डिफिकल्टी इंडेक्स थे वो डिफर डिफर हुआ करते थे। कारण ये था कोई एक particular pattern of examination defined पहले था ही नहीं। जैसे जिपमर के अंदर इंग्लिश के भी क्वेश्चन पूछे जाते थे, लेकिन क्या NEET के अंदर आज की डेट में वो इंग्लिश के क्वेश्चन पूछे जाते हैं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। क्या एम्स का जो डिफिकल्टी इंडेक्स है क्या वो कभी NEET मैच कर पाएगा? कभी भी नहीं। क्या बीएचयू का डिफिकल्टी इंडेक्स NEET मैच कर पाएगा? कभी भी नहीं। आप उन बच्चों से एक बार पूछ कर देखिए जिन्होंने एम्स का एग्जामिनेशन दिया हो, बीएचयू का दिया हो या सर्टेन अदर एग्जामिनेशन जो आपके पास ऑल इंडिया लेवल पर पहले हुआ करते थे, तो आपको समझ आएगा कि कहीं ना कहीं NEET का जो डिफिकल्टी इंडेक्स है उन पर्टिकुलर एग्जाम को देने के मुकाबले में बहुत ही कम है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज और भी ध्यान दीजिए यहां से, क्या पहले सभी के सभी बच्चे एम्स का एग्जामिनेशन देते थे? बिल्कुल नहीं देते थे। क्या सभी के सभी बच्चे जिपमर का एग्जामिनेशन देते थे? नहीं देते थे। क्या आपके पास सीएमसी का एग्जामिनेशन देते थे? नहीं देते थे। क्या बीएचयू का एग्जामिनेशन सभी बच्चे देते थे ऑल ओवर इंडिया? नहीं देते थे। कुछ एक बच्चों को पहले से ही क्लैरिटी होती थी कि हम उस एग्जाम को दे ही नहीं पाएंगे। उसका सबसे बड़ा कारण यह होता था इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स, या हमारी उस तैयारी ही उस हिसाब से नहीं है कि हम उस एग्जाम को अभी फेस कर पाएंगे। और उसका सबसे बड़ा प्राइमोस्ट रीजन ये हुआ करता था कि syllabus जो था एवरी पर्टिकुलर जो आपके पास स्टेट में था वो डिफर कर कर चलता था। सीबीएसई का पूरा जो पर्टिकुलर कोर्सेज आपके पास यहां पर अवेलेबल हैं वो सारी स्टेट्स फॉलो नहीं किया करती थी, तो उसकी वजह से भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स आती थी। इसीलिए आपके पास इन नेशनल लेवल के एग्जामिनेशंस को हर एक बच्चा नहीं देता था। और आपके पास उस समय एक चीज और हुआ करती थी कि आपके पास जो कोचिंग इंडस्ट्री के जो टीचर्स हुआ करते थे वो कुछ ही स्पेसिफिक आपके पास एरिया में प्रेजेंट होते थे, सब जगह वो कोचिंग अवेलेबल नहीं हो पाती थी और अफोर्डेबल कोचिंग अवेलेबल नहीं थी। आज की डेट में आप देखेंगे तो अफोर्डेबल कोचिंग आपको कहीं ना कहीं हर जगह पर मिलती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम हमने पढ़ाई कर ली है, एक तरह से बहुत ज्यादा पढ़ाई कर ली हो, तो आपके पास एग्जामिनेशन कैसा भी पूछ लिया जाए हमें वो डिफिकल्टी तो तब लगेगी जब हमने पढ़ाई ना की हो। इसका मतलब डिफिकल्टी इंडेक्स हमें कम ही लगने वाला है। चलिए एक पॉइंट और देख, आपको बताता हूं। देखिएगा, अगर आप एग्जामिनर के हिसाब से सोचकर देखना एक बार, मान लीजिए मुझे कोई पेपर सेट करना है और मुझे यह मालूम है कि कोई बच्चा है जिसके 50% आते हैं, किसी के 60% आ रहे हैं, किसी के 70% आ रहे हैं, कोई 90% से अबव वाला भी होगा। तो क्या एग्जामिनर किसी एक पर्टिकुलर परसेंटेज वाले बच्चे के लिए ही पेपर सेट करता है? ऐसा तो कभी नहीं होता है। हम बेसिकली जब एग्जामिनर होकर एक पर्टिकुलर पेपर सेट करते हैं तो हमारी कोशिश ये होती है कि 50% वाला बच्चा भी वो चीज सॉल्व कर पाए तो 90% वाला बच्चा भी वो सॉल्व कर पाए। मीन बाय डिफिकल्टी का इंडेक्स हम किसी एक पर्टिकुलरली कोर के लिए नहीं बनाते। अगर डिफिकल्टी बनाएंगे तो सभी परसेंटेज जोन के लिए बनाएंगे। अगर कोशिश है हमारी कि पर्टिकुलरली 50 टू 90% या उससे अबव वाले बच्चे के लिए अगर हमें पेपर सेट करना है तो मॉडरेट डिफिकल्टी या उससे भी कम डिफिकल्टी का एग्जामिनेशन हम सेट करते हैं, ताकि सारे बच्चे ये ना समझें कि कहीं ना कहीं हमारे पास में जो पेपर यहां पर दिया गया है वो पूरी तरह से आसान है या पूरी तरह से डिफिकल्ट है। अगर डिफिकल्टी का पेपर दे दिया जाएगा तो सिर्फ वहां पर जो ज्यादा परसेंटेज वाले बच्चे होंगे ज्यादातर वही सॉल्व कर पाएंगे, और जहां पर आपके पास में बिल्कुल ही मॉडरेट डिफिकल्टी का पेपर दिया जाएगा वहां पर यह कोशिश रहती है एग्जामिनर की जो आपके पास में मीडियोकर बच्चा होगा और जो बहुत शार्प बच्चा होगा वो दोनों के दोनों उस पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए जाएंगे। क्लियर हो गया जी? अब चलिए एक बात पे और ध्यान देते हैं। आपके पास में आज की डेट में जो NEET का एग्जामिनेशन होती है वो 3 घंटे 20 मिनट की होती है। पेपर में आपको टोटल मिलाकर 180 क्वेश्चन ही आपको अटेंड करने हैं, जबकि पेपर में 200 क्वेश्चंस आपको दिए गए। अब सुनो यहां से इंपॉर्टेंट क्या हो गया। इंपॉर्टेंट ये हुआ कि पहले आपके पास 3 घंटे दैट इज 180 मिनट्स आपके पास 180 क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए मिला करते थे। अब आपके पास उन्हीं 180 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए 3 घंटे 20 मिनट है, और जिनमें आपके पास 20 ऑप्शनल क्वेश्चंस आपको ऐड कर दिए गए।
अब देखिए 20 ऑप्शनल क्वेश्चन का मतलब क्या, मान लीजिए एक क्वेश्चन नहीं आया तो उसके अलावा मेरे पास एक और क्वेश्चन अवेलेबल होगा जिसको मैं सॉल्व कर सकता हूं। अब देखो कितना आसान हो गया कि 180 क्वेश्चन ही सॉल्व करने हैं, लेकिन 20 एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आपके पास अवेलेबल है कि अगर आपको एक क्वेश्चन नहीं भी आ रहा है तो आप दूसरा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लीजिए, उसके भी आपको सेम ही मार्किंग मिलना शुरू हो जाएंगी। इसका मतलब यह हुआ कि आपके पास में परसेंटेजेस आपके पास जो होंगी किसी भी पेपर को पास करने के लिए और वहां से कोई सीट लेने की, वो हमेशा बढ़ती हुई आपको नजर आएगी। कारण उसका सबसे बड़ा यह है, एक तो पेपर का इंडेक्स जो है डिफिकल्टी का वो लोअर रखना पड़ेगा, क्योंकि पर, जो आपके पास कैंडिडेट्स हैं वो ज्यादा क्वांटिटी में आपके पास यहां पर पेपर देने के लिए आएंगे, क्योंकि मैंने अभी अभी कुछ रीजंस बताए, वो एक आपके पास बेसिक रीजंस रहेंगे जिसकी वजह से बहुत सारे बच्चे इस एग्जामिनेशन को अब देंगे जो पहले नहीं दिया करते थे। अब एक इंपॉर्टेंट चीज और नोट कर कर चलिएगा, देखिएगा जब हम पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए जाते थे तो सबसे बड़ा हमारे दिमाग में एक प्रश्न रहता था। क्या प्रश्न रहता था कि पेपर को जब हम अटेम्प्ट करने के लिए जाएंगे तो जिस समय पेपर को आपके पास में शुरुआत में दिया जाता है तो आपने देखा होगा वहां पर हमें नाम भरना है या कुछ पर्टिकुलर सर्टेन पैरामीटर्स होते हैं उसको भरने के लिए दिया जाता है। हमारे समय में एक काम हुआ करता था, जब पेपर आपको दे दिया जाता था तो पेपर का जब आपके पास समय शुरुआत होगी उस समय से ही आपको वो चीज भरनी होती। आज की डेट में ऐसा नहीं होता है, वो चीज पहले ही भरवा दी जाती है ताकि आपके पास जो 3 घंटे 20 मिनट का समय हो उसमें आप सिर्फ पेपर रीड कर रहे हो और उनके आंसर्स कर रहे हो। तो देखिए कितनी चीज आसान हो चुकी है कि आपके पास एग्जैक्ट 3 घंटे 20 मिनट का जो समय है वो आपके पास एग्जैक्टली पेपर को पढ़ने और ओएमआर को मार्क करने के लिए दिया गया है। अब एक पैरामीटर मैं और बताता हूं। पहले क्या होता था कि जब बच्चे आप एग्जामिनेशन देने के लिए जाते थे तो आपका 3 घंटे के भीतर ही एग्जामिनेशन पढ़ना भी था, जितने क्वेश्चन आ रहे थे, और उनको ओएमआर पे मार्क भी करना था। मेरी एक कैलकुलेशन के मुताबिक हर एक पर्टिकुलर एनसर्कलमेंट जो आपको ओएमआर में करनी होती है उसके लिए 8 से 10 सेकंड लगते हैं। अब अगर मान लीजिए आपको 180 क्वेश्चन आपके पास ओएमआर में कहीं ना कहीं फिल आउट करने होते हैं तो ऑलमोस्ट 18 टू 20 मिनट जो वो लैप्स होते थे। और ये सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह था। इसी प्रश्न चिन्ह को आपके पास एनटीए ने पूरी तरह से ऑब्सोलीट कर दिया कि बच्चा ये कभी बोल ही ना पाए कि ओएमआर भरने में भी समय लगता है और 3 घंटे का समय जो है वो सफिशिएंट नहीं हो पाती। अब 3 घंटे कोर आपके पास 180 क्वेश्चन को रीड करना है, उनको समझना है और आपके 20 मिनट एक्स्ट्रा अवेलेबल है कि आप बेसिकली उन ओएमआर को मार्क कर पाएंगे। तो खुद ही सोच कर देखिए, जितने मैंने पॉइंट्स आपको बताए ये सभी के सभी वैलिड रीजंस हैं कि कहीं ना कहीं जो NEET का डिफिकल्टी इंडेक्स हमारे दिमाग में है वो सिर्फ हमारी साइकोलॉजी में है, दिमाग में है। अदरवाइज पेपर का डिफिकल्टी इंडेक्स हो ही नहीं पाएगा। मैंने जितने भी वैलिड रीजन दिए ये पूरी तरह से आज की डेट में वैलिडेट है।
और यही सबसे बड़ा कारण है कि मैं खुद भी समझता हूं और आपको भी यह समझना चाहिए कि पेपर का डिफिकल्टी इंडेक्स कभी भी ज्यादा नहीं होगा, क्योंकि आज की डेट में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने यह पहले ही कह दिया है, सारा का सारा एग्जामिनेशन जो होगा वो एनसीईआरटी बेस्ड होगा। अब डिफिकल्टी का इंडेक्स अकॉर्डिंग टू स्टेट नहीं होता है, अकॉर्डिंग टू एम्स नहीं होता है, अकॉर्डिंग टू जिपमर नहीं होगा, अकॉर्डिंग टू बीएचयू नहीं होगी, या अकॉर्डिंग टू सीएमसी या अदर पर्टिकुलर जो नेशनल लेवल के पहले एग्जामिनेशन हुआ करते थे उसके अकॉर्डिंग बिल्कुल नहीं हुआ होंगे। इसका मतलब आप सभी के सभी बच्चे जो इस NEET 2023 का पेपर देने वाले होंगे, मेरी बात को ध्यान रखिएगा, आप सबको एक समान चांस मिलेगा, चाहे आप बेसिकली कितना पढ़ रहे हो, आप सबका डिफिकल्टी इंडेक्स एक ही रहेगा, ये बिल्कुल डिफरेंट टाइप के नहीं होने वाले हैं। इसीलिए सबके पास एम्स को लेने की भी पूरी तरह से प्रोबेबिलिटी रहेगी, जिपमर लेने की भी प्रोबेबिलिटी रहेगी। हो सकता है स्टेट एग्जामिनेशन जो आपके पास पहले हुआ करते थे जहां कैंसिल हो चुके हैं, वहां पर भी आप देखेंगे कि कहीं ना कहीं श्रिंकेज होने वाली है। श्रिंकेज किस चीज की हो रही है? जो बच्चे पहले बहुत सारे एग्जामिनेशन दिया करते थे वो अब एक ही एग्जामिनेशन की ओर को आएंगे, जिसकी वजह से नंबर ऑफ कैंडिडेट जो NEET में अपीयर होने वाले हैं उनकी संख्या बढ़ेगी, कम नहीं होने वाली, जिसकी वजह से डिफिकल्टी इंडेक्स एक एग्जामिनर को कम ही सेट करना पड़ता है, क्योंकि वो एक किसी पर्टिकुलर क्लास के लिए परसेंटेज के लिए आपके पास कभी पेपर नहीं बनाता है। तो ये मेरा आपके पास जो विचार है जो मैंने रखे, मुझे लगता है आपको समझ भी आया होगा, और इसी वजह से मैं बताना भी चाहूंगा NEET का पेपर बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं आएगा, तो आपको डरने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। आप पिछले जो पेपर्स आपके पास में पिछले पांच साल में हुए हैं, आप खुद भी एनालाइज कर कर देखिएगा, डिफिकल्टी के इंडेक्सेस आपके पास माइल्ड टू मॉडरेट रखे गए हैं। जो पहला सेक्शन सेक्शन ए होती है वहां पर बेसिकली थोड़ा सा मॉडरेट लेवल की डिफिकल्टी होती है, जबकि सेक्शन बी के अंदर आते आते तो डिफिकल्टी का इंडेक्स ऑलमोस्ट नील हो जाता है। तो याद करके चलना, जो पहले आपके पास सेक्शन ए के पर्टिकुलर आपके पास क्वेश्चंस होंगे ज्यादा डिफिकल्ट नहीं होंगे, तो जल्दी जल्दी रीड डाउन करना है, जल्दी जल्दी आंसर करना है। अगले वाले सेक्शन के जो आपके पास होंगे वो तो पूरी तरह से वैसे ही आपके पास मैं कह रहा हूं कि बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं होते हैं, इसीलिए आपको पेपर को करने में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। मेरी प्रार्थना रहेगी कि आप अपने दिमाग से इस चीज को निकाल दें कि NEET जो है 2023 का डिफिकल्टी में बहुत ज्यादा होगा, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। इसी के साथ में इस वीडियो का अंत करूंगा और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा। साथ ही में सब्सक्राइब के साथ में एक बेल आइकॉन पड़ी है, उसको भी जरूर आप दबा दीजिएगा, ताकि जितने भी आने वाले वीडियोस हों जो मैं आपके लिए बनाता हूं आपके साथ साझा हो पाए। तो धन्यवाद।